विल्कम दोस्तों इस टॉपिक में हम समझते हैं रेशनल नंबर किसको कहते हैं और एक बेसिक अप्रोच हम यूज करेंगे रेशनल नंबर को समझने की तो यहां पर हम बेसिक अप्रोच की हम बात करते हैं इस नमबर में बसे इसको इस इसको मैं करता हूँ एक ऐसे नमब से कि मुझको resultant में 2 मिलता है मुझको यहाँ पर 2 मिलता है दो यह नमबर कौन सा होगा हमारा question है कि यह नमबर कौन सा होगा यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है अगर मैं इसको देखू यहाँ पर इस तरीके से 3 multiply by अगर मैं 2 by 3 करूँ तो 3 से दोस्तो 3 cancel out हो जाएगा और मुझको मिलेगा 2 तो इसका मतलब 2 by 3 हम यहाँ पर रख सकते हैं तो यहाँ पर यह किस तरह से काम करेगा दोस्तो यहाँ पर हम 2 by 3 रखेंगे तब ही मुझे 2 मिलेगा बट जब मैं 2 by 3 की बात करता हूँ तो यह किस टाइप का number है विच टाइप ऑफ नमबर इट इस यह कौन से टाइप का number है क्या यह whole number है दोस्तो whole number तो हमारे 0,1,2,3,4 ऐसे so on चलते हैं तो यह whole number तो नहीं है दोस्तो तो इसके बाद हम पूछते हैं क्या यह integer है दोस्तो integer तो हमारे minus 1, minus 2, 0, 1, 2 इस तरीके से आते हैं जहां पर fraction बिल्कुल नहीं होता यह तो fraction की form में तोड़ा थोड़ा नजर आ रहा है यह integer भी नहीं है दोस्तो क्या दोस्तो यह natural number है natural number वो होते हैं जो हमें count कर सकते हैं 1,2,3,4 जिनको naturally count करते हैं तो 1,2,3,4,5,6,7,8 इस तरीके से so on natural number मिलते हैं बढ़ यहां तो दोस्तो 2 by 3 है यह तो natural number भी नहीं है तो किस type का number है यह हमें देखने की बहुत दोस्तो यह एक fraction number है और इसको generic terms में कहते हैं यह एक rational number भी है तो यहां पर हम जब introduction देते हैं अपना fraction का और rational number का तो basically सबसे पहले हम यह बोलते हैं कि fraction जो है वो rational number का part भी है और इस तरीके से वो काम करते हैं तो rational number जो है वो यह वाले भी number है इनको भी हम rational number भोल सकते है पट यहां पर fraction जो है एक अलग categories of number है जैसे के हमारी एक category होगी whole number की एक होगी integer की एक होगी natural number की जो fourth category है वो fraction की होगी तो यह दोस्तो fraction में belong करता है और fraction जो है वो एक तरीके का rational number है तो यह जो number है rational number इसकी जो basic form होती है मेरे पास दोस्तों वो होती है P by Q की form में और यहां पर जो P होता है वो भी एक integer होता है जैसे के बोलते हैं integer 1 और दोस्तों जो Q होता है वो भी एक integer ही होता है तो जो दो integer ऊपर नीचे हो numerator में यहां पर हम सको numerator बोलते हैं और यहां पर हम सको denominator बोलते हैं तो जो दोस्तों जो हमारे पास number है integer number है numerator में भी और integer number है ine nominator रिवी जैसे कि 2 x 3 यहां पर देखा था दोनों इंटीजर है 2 b integer थी इंटीजर है तो यह ピरист p by 2 की form बनाता है और इस retrieve डिव ईई की form को दोस्तों हम बोलते हैं rational number form rational number form अब हम पी यह कूँ को यहां पर अगर मैं आग 2 사람이 १ी को और explore कर ओन तो यह 0.66 six something आ जाता है और दोस्तो इसी तरीके से हम बोल सकते हैं कि यह एक रिशनल नंबर है जिसको हम decimal और fraction पार्ट में भी लिख सकते हैं तो यह हुई दोस्तों एक basic definition rational number की रिशनल नंबर वो नंबर होते हैं जो पी बाई क्यों की फॉर्म में आए तो whole हमें one मिलता है तो इन तीनों केस में दोस्तों जो डिनॉमिनेटर है वो वन होता है और fraction के पार्ट में जो डिनॉमिनेटर होता है दोस्तों क्यों जो है वो वो वन नहीं होता है इस तरीके से मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है इसको और आगे समझते हैं जैसे कि मान लेते हैं मेरे पास एक नंबर है सेवन एक इंटीजर की फॉर्म में यहां पर मुझको नजर आ रहा है यह नेचरल नंबर भी पट रेशनल नंबर का अपोजिट एक इरेशनल नंबर पार्ट होता है वो हम आपको भी समझाता हूँ किस तरीके से हम उसको समझेंगे इसके लिए मैं आपको एक जनरिक एक टेबल बनाता हूँ मान लेते हैं मिर पास पी ये है और मैं को पी बाई क्यू की फॉर्म चाहिए क्यों दोस्तों मिर पास यहां पर आएगा और पी बाई क्यू की फॉर्म मैं यहां लिख देता हूँ इसका result जो आएगा वो मैं यहाँ लिखता हूँ दोस्तो उसके बाद जो यह actual number है वो क्या है actual number क्या है और यह rational number है या नही रेशनल number है या नही इसको हम yes और no में लिखेंगे यहाँ पर फिर मैं आपको समझाता हूँ अब मैं इसको इस तरह से distribute कर लेता हूँ मैं सबसे पहले लेता हूँ P by Q की form में सबसे पहले मैं number लेता हूँ दोस्तो 7 7P है Q है मेरा 1 यह 7 by 1 P by Q की form मनेगी result में आएगा 7 और actually it is a integer यह एक integer है क्या यह rational number है दोस्तो yes it is a rational number यह rational number है इसके बाद मैं P by Q की form में P में 2 लेता हूँ Q में 3 लेता हूँ यहाँ पर इसको 2 by 3 लिखता हूँ और यहाँ पर 2 by 3 लिखने के बाद इसको मैं resultant देखू तो यह decimal form में चला जाएगा and it is a pure fraction यह एक pure fraction का का काम करता है क्या यह rational number है yes it is a rational number एक और example लेते हैं 3 by 2 ले लेते हैं P by Q की form आएगी 3 by 2 के हिसाब से और यहाँ पर resultant में हम देखेंगे तो 1.5 मुझे मिलता है तो यहाँ पर यह integer से बना है जो की 1 है और fraction भी यहाँ पर में को दिख रहा है जो की 0.5 है क्या यह rational number है यह दोस्तों यह rational number है इसके बाद हम चलते हैं एक और थोड़ा सा different type की चीज़ देखते हैं मैं एक P लेता हूँ 3 Q लेता हूँ 0 जब मैं इसकी P by Q की form ली तो 3 by 0 आगया बट यहाँ पर दोस्तों यह non applicable होता है इसको हम infinity भी बोल देते हैं क्योंकि 1 by 0 exist नहीं करता है इसको हम infinite form की terms में दर्शाते हैं और देखते हैं और यह दोस्तों undefined category में आता है undefined category में आता है क्या यह rational number है no दोस्तों यह rational number नहीं है इसके बाद हम एक और form लेते हैं बहुत interesting form है मैं तोड़ा इसको अलग तरीके से लिखता हूँ 22 by 7 22 P है 22 7 Q है 22 by 7 आ गया इसका resultant आया दोस्तों 3.141592 इस तरह चलता चला जाएगा दोस्तों यह एक यह एक यह एक दोस्तों irrational number actually it is a irrational number यह इर्रेशनल नमबर की category में आता है तो हम इस तरह देखें तो इर्रेशनल यह क्या इर्रेशनल है यह नहीं है no it is not a rational number because it is irrational number अब इर्रेशनल नमबर कौन सा नमबर होता है दोस्तों वो नमबर जहां पर जो fraction part है कि अध्रेशन पार्ट है दोस्तों fraction पार्ट यहां पर non terminator कि टर्मिनेटिंग हो जाता है नॉन टर्मिनेटिंग decimal इसको हम बोलते हैं इसको हम बोलते हैं जो इसका fraction पार्ट है दोस्तों यह कभी खतम नहीं होता और ऐसे चलता चला जाता है अगर हम इसको और expand करेंगे तो इसकी value कुछ इस तरह से हाती है 22 by 7 इसको हम बोलते हैं और ये इस तरीके से काम करता है 3.1415926535 and so on ये terminate नहीं होगा और ये indefinite time के लिए चलता रहेगा इसलिए ये दोस्तो irrational number की category से belong करता है क्या ये और भी ऐसे irrational number exist करते हैं दोस्तों इसको हम 5 बोलते हैं येस और भी irrational number है मेरे पास जिससे की e एक number है e एक basically एक term है एक एक symbol है जो की irrational number की category में आता है इसका भी non-terminating साही कुछ concept रहता है तो दोस्तों ये हुआ हमारा irrational number जो की हमने irrational number में भी समझा इसको समझना बला जरूरी था तभी हम बता सकते हैं कि जो non-terminating part है वो हम irrational number की category में डालते हैं उसके अलावा जितने भी type की number है मेरे पास वो सारे की सारे irrational number में belong कर जाते हैं अगर वो integer होते हैं जोसे मैंने पीछे था है whole number, natural number भी उस category में आ सकते हैं और दोस्तों यहां पर pure fraction और normal fraction भी integer racial number की category में belong कर सकते हैं आपको काफी मज़ा आया होगा, काफी अच्छा होगा, थैंक यू दोस्तों keep listening, keep learning, थैंक यू